नमस्कार दोस्तों सुवागत आपका मेरी यूटिप चैनल सिंगला वर्तिल में तो आज का वीडियो में अपनी पुराणी वाली वीडियो को आगे दोर आते हुए आपके सामने पेश कर रहे हैं और इसमें जो परड़क्ट हम दिखाएंगे वो है सैरामिक के परड़क्ट हम उन्हें परानी वीडियो में वी आपको सैरामिक में परणक्ट दिखाए थें तो इसको आगे कोंटीनीउ करते हुए हम आपको कुछ और विभिन और यूनीक तरह के परड़क्ट आपको दिखाएंगे तो जो प्रड़क्ट हम इस वीडियो में आपको दिखा रहे हैं वो है सेरामिक में पॉर्सलीन में बने हुए सर्मिंग बाउल्ज और पैन्स यह एक फैंसी आइटम है जैसे कि आप देख सकते हैं इसमें यह बेसिकली सर्विंग बाउल्ज हैं जो आपके घर में डेली रूटीन में आप काम में ले सकते हैं और आए गे पे जब आपके रिश्चेदार आएंगे तो आप इनमें कोई भी चीज जाल के सर्व भी कर सकते ह तो जैसे नाम में पता लग रहा है सर्विंग बाउल्ज हैं तो इसमें आपको एक तो यह वाल मिल जाएगा यह दोनों सेम तर्व के बाउल्ज हैं इसका जो बेस सहारा जो यह वाला पार्ट है जैसे आप दे सकते हैं और इसलीट्र के लगबग इसकी है इसकी जो capacity है वो लगभग एक लीटर के लगभग इसकी capacity है जैसे कि आप दे सकते हैं और इसी परकार से आपको मिल जाएगा एक serving pan यह square shape में बना हुआ है वोडन का इसका handle है इसको आप पकड़ना भी आपको easy रहेगा तो इसकी खास बात और एक यह है एक तो इसकी quality बिलकुल खराब नहीं होगी जो जैसे इसकी look है जिस परकार से यह दिख रहा है जो उपर वाली coating है वो वैसे की वैसे ही बरकरा रहने वाली है और साथ में यह micro save ह है microwave oven से भी है अगर आपने इसको गरम करना है रखके microwave में तो आप रखके गरम भी कर सकते हो इसमें आप कोई भी किसी भी परकार की dry item और wet item दोनों सर्व कर सकते हो जैसे अगर आप इसमें कोई भी manchurian spring roll डालके अपने guest के आगे सर्व करना जाते हैं वैसे कर सकते हैं अगर आप इसमें कोई भी किसी परकार की जैसे Swedish डालके गजरेला डालके खीर डालके सर्व करना है वैसे कर सकते हो जैसे अगर आपने इसको dining table पे भी रखना अच्छा लगे इसमें candies डाल दी ड्राफूड candies डाल दी लगला परकार की चोकले डालके सजावट के तोर के भी आप इसको काम में ले सकते हो और यह ऐसे इस परकार से आपका यह वला जो पैन है यह भी सर्मी पैन आपका काम आएगा और आपके घर के शोबा को और ज्यादा बढ़ा देगा तो इसी सीरीज में जो अगला प्रक्त में आपको दिखा रहा हूं वो है सेरा में का स्पाइस जार सेट यह इसको पिकल पोर्ट सेट भी किया सकते है वो देसी बाषामे से को बोलेंगे अच आरदा यह वुडण कम पॉर्सलीन में बना हूँया जो सारा-स बेस है वो वुडण का है और इसकी जो जार है यह वाले जो जार है जिसमें हमने पिकल डालके रखना है वो सार से लेने की जोत नहीं है इसको यहां से घुमाएगा अपनी तिर्फ करेगा और यहां से निकाल के अपना समान ले लेगा एक तो इसकी एक खास बात है इसका जो आपको ढकन मिलेंगे यह वाले जो लिट्स मिल जाएंगी वह भी सारे की सारी बैंबू लककट से मीन्स बहुत अच्छी क्वालेटी का वुडण होता है उसकी बनी हुई है इसका जो नीचे वाला जो बेस है यह भी सारा का सारा आपको बूडन का मिल जाएगा जैसे में आपको यह निकाल के दिखा सकते हैं इसकी जो हैंडी हैं वह सेरा मिक की हैं वैसे इसके लिट्स आगे जैसे कि आप देख सकते हूं और इसका ये लिफ की तरह बना हुआ ये वाला उपर का डिजाइन है जिसको यहां से पकड़ सकते हैं तो इसी रहेगा इसमें आप स्पून डालके यहां से आज दिया हुआ जाजा स्पून यहां से निकल जाए जैसे कि आप देख सकते हैं तो यहां से आपका यह spoon यहां से निकल जाएगा और आपको पकड़ने में भी असानी रहेगी सुन्दर रहेगा देखने में और evolving तो आपका हाई इसमें आपको एक परकार का design बनेगा हमने यह दो pieces यहां पे रखे हुए हैं दोनों के दोनों बिल्कुल सेम है इसमें आपको company यह वाइडोग collection में है और इसका 1404 1404 EN इसका code number है तो यह आपकी daily की daily routine में काम आने वाली चीज है सेरामिक में तो है ही quality जो भी आपस किन्दर डालोगी means कोई भी pickle डाल दिया spices गयारा जो डाल दिये वो खराब नहीं होगा है उसकी तो पूरी guarantee है ही बाकि इसकी जो quality है जैसे वुड़न की जो quality है वो बिल्कुल खराब नहीं होगी और जार की जो quality है वो भी खराब नहीं होगी कोई color गयरा नहीं लगेगा इसको spices का color गयरा नहीं लगेगा चड़ेगा नहीं इसके उपर ताजो जो बद्दा हो दिखने लग जाए ऐसी किसी परकार के आपको कोई दिखकर नहीं आएगगे तो गाइस यह था सेरमिक के पड़क्ट्स के उपर हमारा ये वाला वीडियो हम अगली वाले वीडियो में आपको सेरमिक के और भी पड़क्ट्स दिखाएंगे तो guys हमारे साथ बने रही है हमारी videos को ज़्यादा से ज़्यादा देख्यों उसके इओपर mode कीजिए हमारे channel को subscribe कर लिजी bell icon की गंटे को दबादीजिये और हमारी video को like कर दीजिये हमारे जो दोनों page है फेसऑग वाला और झाल झाल